आइए आज हम लोग पढ़ेंगे RATIO यानी अनुपात का practice set दो, ठीक है। इसमें ग्यारह से 20 पढ़ेंगे, ग्यारह से 20, दस क्वेश्चन। एक से दस हम लोग पहला वीडियो में पढ़ चुके हैं, आज ग्यारह से 20 पढ़ेंगे। जो ssc cgl 2016 से 2020 तक जो एग्जाम हुआ है उसका क्वेश्चन है, प्रीवियस क्वेश्चन। आइए हम लोग ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पहला नंबर क्वेश्चन है ग्यारह नंबर में, यह है 2020 का क्वेश्चन, ssc cgl PT का 2020। देखिए कह रहा है क्वेश्चन कि एक समूह में लड़के और लड़कियों का अनुपात सात अनुपात छः है। यहाँ तक पहले देख लीजिए। तो बोल रहा है क्या कि एक समूह है उसमें बॉय और गर्ल, बॉय और गर्ल का संख्या का RATIO कितना है, सात अनुपात छः, सात अनुपात छः का है। यदि चार और लड़के उस समूह में, समूह में शामिल हो जाते हैं और तीन लड़कियां समूह छोड़ देती है तो लड़कों का लड़कियों के अनुपात चार अनुपात तीन होते हैं। यानी चार गो और लड़का आ गया और तीन लड़की छोड़ दी यानी चली गई, तब अब कितना हो जाएगा, चार अनुपात तीन का RATIO. तो समूह में लड़कों और लड़कियों की कुल प्रारंभिक संख्या क्या है। चलिए तो यहाँ दिया है बॉय और गर्ल सात अनुपात छः में है, सात अनुपात छः। देखिए इसको संख्यात्मक मान मिलाते हैं तो संख्यात्मक मान में कैसे आएगा, तो दोनों में एक्स से गुना करते हैं, दोनों में एक्स से, तो ये कितना हो जाएगा सेवन एक्स और ये कितना हो जाएगा सिक्स एक्स। यानी अब बॉय की संख्या सेवन एक्स तो गर्ल की संख्या सिक्स एक्स। तो यहाँ बोला है कि बॉय है सेवन एक्स जिसमें चार गो और आ गया, तो चार गो और आएगा तो क्या होगा, जुटेगा, यानी जोड़ देंगे तो सेवन एक्स प्लस फोर, और गर्ल कितना थी सिक्स एक्स, इसमें क्या हुआ है तीन गो लड़की बाहर चली गई, यानी समूह को छोड़ दी, तो क्या हुआ तीन गो निकल गया, तो कितना हो गया सिक्स एक्स माइनस थ्री। तो अब यह RATIO जो हो जाता है हो गया कितना चार अनुपात तीन का, कितना हो गया चार अनुपात तीन। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो हो जाएगा सत्याई इक्कीस एक्स, कितना हो गया इक्कीस एक्स प्लस, और ये कितना हो जाएगा चार तिहाई बारह बराबर, और यहाँ से गुना करेंगे चार गुना सिक्स एक्स कितना हो गया चौबीस एक्स माइनस, और चार गुना तीन कितना हो जाएगा बारह।
अब देखिए चौबीस एक्स में से इक्कीस एक्स घट जाएगा तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स बराबर, आई माइनस इधर आ गया तो ये प्लस बारह, आई माइनस बारह इधर आ गया तो प्लस बारह, तो कितना हो गया चौबीस, यानी काटिएगा तो x का मान आ जाएगा यहाँ से तीन अठी चौबीस, यानी x का मान कितना आ गया, x का मान आ गया यहाँ से आठ। अब देखिए क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन क्या बोला है, समूह में लड़कों और लड़कियों की कुल प्रारंभिक संख्या, कुल प्रारंभिक संख्या ये, तो कुल प्रारंभिक संख्या मतलब कितना है सात एक्स और छः एक्स, यानी कुल संख्या, तो कुल संख्या कितना हो जाएगा लड़का और लड़की का, कब का, पहले वाला, प्रारंभिक मतलब पहले वाला, तो seven x plus six x, तो कितना हो गया सात और छः तेरह एक्स। अब रख दिए x का वैल्यू, x का वैल्यू कितना लाए आठ, तो तेरह गुना आठ कितना आ गया एक सौ चार, यानी प्रारंभ में बॉय और गर्ल की संख्या कितना थी तो एक सौ चार। ऑप्शन कौन जाएगा D number, option D number. ठीक है, तो हम लोग निकाल लिए कि सात अनुपात छः के RATIO में बॉय और गर्ल था तो कितना हो जाएगा सेवन एक्स और सिक्स एक्स, तो ये संख्यात्मक मान, इसमें चार गो लड़का और जोड़ लिए तो कितना हो गया सेवन एक्स प्लस फोर, और तीन लड़की समूह छोड़ दी तो कितना हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस थ्री, तो दोनों का RATIO अब कितना हो गया चार अनुपात तीन का, तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो एक्स का मान आ गया आठ। तो कह रहा है प्रारंभ में बॉय और गर्ल की कुल संख्या कितना, तो सात और छः तेरह एक्स, एक्स का मान कितना लाए आठ, तो तेरह गुने आठ कितना आ गया एक सौ चार। देखिए एग्जाम में इतना नहीं करना है, ये थोड़ा लॉन्ग हो गया, इसी को थोड़ा शॉर्टकट कर देना है, मतलब क्वेश्चन पढ़ेंगे और माइंड में सेट कर लेंगे हमको बनाना है कैसे, तो सीधा सीधी क्वेश्चन को एक लाइन में ले लाना है। ठीक है, देखिए एक समूह में लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात कितना है सात अनुपात छः, यानी संख्यात्मक मान में कितना हो जाएगा बॉय और गर्ल, तो सेवन एक्स बटा सिक्स एक्स। अब बोला चार गो लड़का इसमें आर आ गया तो जोड़ लीजिए, तो अब लड़का कितना हो गया सेवन एक्स प्लस फोर, और तीन लड़की समूह छोड़ दी तो सिक्स एक्स में से तीन को चला गया तो कितना लड़की बची, तो सिक्स एक्स माइनस थ्री, दोनों को बराबर कर लेंगे तो ये दोनों का RATIO किसके बराबर हो जाएगा, तो अब हो जाएगा चार अनुपात तीन का RATIO. अब यहाँ से तिरछा तिरछी गुना कर लीजिए, तो तिरछा तिरछी गुना करके कितना लाए थे एक्स का मान, तो एक्स का मान लाए थे यहाँ से आठ, कितना लाए थे आठ, तिरछा तिरछी गुना करने पर कितना आता है एक्स का मान आठ। तो कह रहा है टोटल बॉय और गर्ल की संख्या कितना है, तो सात और छः तेरह एक्स, तो तेरह एक्स का मान निकालना था तो तेरह गुने आठ कर लेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ से एक सौ चार आंसर। इस तरह से थोड़ा सा कैलकुलेशन करना है।
आइए हम लोग दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि एक रुपया राशि एक बटा तीन, एक बटा पाँच, एक बटा छः, एक बटा नौ के अनुपात में ए, बी, सी और डी में विभाजित की जाती है। यदि बी और डी के भागों के बीच का अंतर 832 रुपया है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है SSC C G L P T दो हज़ार बीस में। देखिए क्या बोला है कि A B C D, A B C D इन चारों के बीच एक सौ रुपया की राशि बांटते हैं, लेकिन किस RATIO में? तो एक बटा तीन, एक बटा पाँच, एक बटा छः और एक बटा नौ का RATIO में। ठीक है, देखिए अब इसको तोड़ते हैं तो ये अनुपात में कितना आ जाएगा। तो ऐसा क्वेश्चन हम बताए थे इसको अनुपात में लाने के लिए, ठीक है, तो वीडियो देख लीजिएगा, चैप्टर जब पढ़ा रहे थे RATIO का तो उसमें बताया हुआ है। तो हम लोग क्या करते हैं, नीचे वाला का एलसीएम यानी तीन, पाँच, छः और नौ का एलसीएम निकालिए। तीन, पाँच, छः और नौ का एलसीएम। देखिए तीन और छः का एलसीएम कितना आ जाएगा तो छः, और छः और नौ का एलसीएम कितना आ जाएगा अठारह, और अठारह पाँच का एलसीएम कितना आ जाएगा नब्बे, यानी तीन, पाँच, छः, नौ का एलसीएम कितना आ जाएगा नब्बे। नीचे वाला का एलसीएम निकालना है किसका, नीचे वाला का, नीचे वाला का एलसीएम, नीचे वाला का एलसीएम, एलसीएम तो कितना हो गया अठारह, सॉरी नब्बे, कितना आया है नब्बे। तो एलसीएम कितना आ गया यहाँ से नब्बे। अब सब जो एलसीएम आया है सब में गुना कर लेंगे तो एक बटा थ्री गुना नब्बे तो कितना हो जाएगा यहाँ से तीस, एक बटा पाँच गुना नब्बे तो कितना हो जाएगा पाँच से भागा दे लेंगे तो अट्ठारह, एक बटा छः गुना नब्बे तो कितना हो जाएगा पंद्रह, एक बटा नौ गुना नब्बे तो कितना हो जाएगा दस। यानी क्या करना है, नीचे वाला का एलसीएम निकाल करके अब एलसीएम में नीचे वाला से भागा देना है। तो नब्बे में तीन से भागा तो तीस, नब्बे में पाँच से भागा अठारह, नब्बे में छः से भागा पंद्रह और नब्बे में नौ से भागा दस। अब इसका ए बी सी डी का RATIO आ गया कितना, तीस, अठारह, पंद्रह, दस, यही RATIO में बांटा गया है। अब यहाँ ध्यान दीजिए क्या बोला, बी और डी, तो बी और डी के भागों के बीच का अंतर कितना आठ सौ बत्तीस। तो हम कहेंगे बी और डी के भागों का अंतर रुपया में कितना है आठ सौ बत्तीस।
ठीक है, आठ सौ बत्तीस है, तो हम लोग अनुपात में देखेंगे अंतर कितना का है। तो बी और डी, तो बी यहाँ है और डी, तो अठारह और दस कितना का अंतर है, आठ का, तो अंतर जितना का अनुपात में नीचे, और जो निकालना रहेगा वो गुना कर देना है, जो निकालना है यहाँ पर गुना करना है। तो निकालना क्या है, एक्स का मान निकालना है, एक्स मतलब टोटल धनराशि, तो टोटल धनराशि सब मिला करके कितना हो जाएगा, सबको जोड़िए, तीस, दस चालीस, दस पचास और दस साठ, साठ और दस सत्तर और तीन तिहत्तर, कितना हो जाएगा तिहत्तर। इसको गुना भागा दीजिए आठ से, तो एक मरतबे कट गया जीरो चार, यानी एक सौ चार गुना तिहत्तर कर लीजिए, एक सौ चार गुना तिहत्तर, ये तो गुना करने पर कितना हो जाएगा, तो पचहत्तर बानवे, कितना हो जाएगा पचहत्तर बानवे। यही निकला टोटल धनराशि, कितना निकला है टोटल धनराशि, तो एक सौ चार गुने तिहत्तर पचहत्तर बानवे। ठीक है, तो ऑप्शन कौन जाएगा, डी नंबर, ऑप्शन डी। ठीक है, एक बार और समझ लीजिए क्या करना है। तो ए बी सी डी का RATIO में तोड़ लीजिए, तो कितना आ गया तीस अठारह पंद्रह दस का RATIO. इसमें बोला कि बी और डी के भाग का अंतर आठ सौ बत्तीस, तो हम लोग RATIO में देखें कि बी और डी के भाग का अंतर कितना का, आठ का, जिसका निकालना रहेगा उसको गुना कर लेना है। तो निकालना है टोटल धनराशि, तो टोटल धनराशि जोड़ने पर कितना तिहत्तर। अब एक सौ चार गुना तिहत्तर करेंगे तो आ जाएगा पचहत्तर बानवे, यानी टोटल धनराशि कितना था पचहत्तर बानवे। चलिए हम लोग तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तेरह नंबर देखिए, तेरह नंबर में चैप्टर में बताया गया है क्वेश्चन भी, और ये कोई ऐसा क्वेश्चन हम लोग पिछला वीडियो में देखे हैं समानुपात के बारे में, चतुर्थ समानुपात। देखिए तीन सौ छत्तीस, दो सौ अट्ठासी और एक सौ इकसठ का चतुर्थ अनुपात क्या है। तो चतुर्थ अनुपात निकालने के लिए बोलेगा तो हम लोग क्या कर लेंगे, चतुर्थ अनुपात को मान लेंगे एक्स, चतुर्थ अनुपात को मान लेंगे एक्स। और बताए थे कि अंदर अंदर ये एक साथ गुना हो जाएगा और ये बाहर बाहर वाला एक साथ गुना हो जाएगा। ठीक है, यही करना है, यानी हो जाएगा तीन सौ छत्तीस गुना एक्स बराबर दो सौ अट्ठासी गुना एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ। अब देखिए काट छट करना है तो यहाँ से काटिए, तो इसमें हम भागा देते हैं चार से, चार से भागा दीजिए तो हो जाएगा यहाँ से आठ चौको बत्तीस, आठ चौको बत्तीस और चार चौको सोलह। इसमें चार से भागा दीजिए सात चौक अट्ठाईस और चार दूनी आठ, फिर भागा दीजिए इसमें ये हो जाएगा इक्कीस चौ चौरासी और अठारह चौर बहत्तर, और कटेगा तो कटेगा यहाँ से सतिया इक्कीस और छतिया अठारह, सात से इसमें भागा दीजिए तो हो जाएगा सात दूनी चौदह और सतिया इक्कीस, यानी x का मान कितना आ गया तेईस गुना छः, कितना आया है तेईस गुना छः, यानी कितना हो जाएगा छः तिया अठारह के आठ हाथ में रहा एक और छः दूनी बारह एक तेरह, एक सौ अड़तीस। यानी चतुर्थ अनुपात कितना आ गया है तो एक सौ अड़तीस, यानी ऑप्शन कौन जाएगा सी नंबर, ऑप्शन सी। तो चतुर्थ अनुपात निकालने के लिए क्या कीजिएगा, तो यहाँ तीन पद मालूम है, पहला दूसरा तीसरा, चौथा क्या होगा, तो चौथा मान लिए एक्स। अब अंदर अंदर एक साथ गुना, बाहर बाहर एक साथ गुना, तो निकल जाएगा एक्स का मान एक सौ अड़तीस। आइए हम लोग चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौदह नंबर में देखिए दिया है ए बराबर टू बी बराबर फोर सी, तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान ज्ञात कीजिए, करता है लिखा गया है यहाँ पर ही ज्ञात कीजिए या क्या होगा, ठीक है, मान क्या है। ए बराबर टू बी बराबर फोर सी है तो ए अनुपात बी अनुपात सी का RATIO कितना होगा ये पूछ रहा है। तो चलिए हम लोग निकालते हैं, किसका निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी। ऐसा क्वेश्चन के लिए हम क्या बताए थे, तो ढक करके नियम बताए थे कि जिसका मान निकालना हो उसको ढक देना है और बाकी को गुना कर उसके नीचे लिख देना है। अगर ए का निकालना हो तो ए वाला को ढक दीजिए, ए को ढक दिए, तो अब बचा कौन, दो गुना चार, बाकी गुना कर लिए, दो गुना चार कितना हो जाएगा आठ। अगर बी का निकालना हो तो बी को ढक देना है, तो बी को ढक दिए यहाँ पर ही, तो बचा कौन, यहाँ कुछ नहीं तो एक, तो एक गुना चार कितना चार। अगर सी का निकालना हो तो सी वाला को ढक दीजिए, तो बचेगा कौन, एक गुना दो, तो कितना हो जाएगा दो। यानी ढकने वाला नियम, तो यहाँ से काटिएगा इसको, कितना कॉमन हो जाएगा इसमें, तो दो कॉमन हो जाएगा, तो दो चको आठ, दो दूनी चार, दो एका दो, यानी कितना का RATIO आ गया चार दो एक का, यानी ए बी सी का RATIO कितना आ गया चार दो एक, यानी कौन सा ऑप्शन जाएगा ए नंबर, ऑप्शन ए। तो फिर एक बार समझ लीजिए, ए अनुपात बी अनुपात सी निकालने के लिए क्या करना है, तो जिसका निकालना रहे उसको ढक देना है और बाकी को गुना करके उसे नीचे के उसके नीचे लिख देना है, ठीक है। आइए हम लोग पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह नंबर देखिए, सी जी एल पी टी दो हज़ार बीस का क्वेश्चन बोल रहा है, एक निश्चित राशि सुनीता, अमित और विभा के बीच में दो तीन चार के अनुपात में बांटी जाती है। यदि विभा को चौदह हजार चार सौ सोलह रुपया मिलता है तो कुल राशि कितना था, यानी टोटल राशि। देखिए मिला किसको, विभा को, कितना मिला है विभा को। तो यहाँ से देखिए विभा को मिला कितना चौदह हजार चार सौ सोलह, तो अनुपात में विभा कितना मिल रहा है चार, तो कहिए अनुपात में विभा को मिला चार लेकिन रुपया में कितना मिला? चौदह हजार चार सौ सोलह रुपया, चौदह हज़ार चार सौ सोलह, यानी अनुपात चार का मान कितना हो गया? चौदह हज़ार चार सौ सोलह। तो अनुपात एक का मान बताइए कितना हो जाएगा? अनुपात एक का मान तो काटिए इस चार से, तो चार तिहाई बारह, दो चार छक चौबीस, और यहाँ भाग नहीं रहेगा जीरो, और चार चौक सोलह, यानी कितना आ गया? छत्तीस सौ चार। यानी अनुपात एक का मान कितना आया? छत्तीस सौ चार रुपया। तो कह रहा है कुल राशि कितना है? कुल राशि, तो कुल राशि निकालिए, क्या निकालना है? कुल राशि। तो बताइए विभा, अमित और सुनीता को मिला करके टोटल अनुपात में कितना मिला? तो चार तीन सात, सात और दो नौ, यानी अनुपात में टोटल धनराशि कितना है? नौ। तो नौ बराबर कितना हो जाएगा? यानी छत्तीस सौ चार, छत्तीस सौ चार गुना नौ, छत्तीस सौ चार गुना नौ कितना आ जाएगा? तो नौ चौको छत्तीस हो जाएगा, नौ छक चौवन, चौवन के चार, बचा कितना? पाँच, नौ तीन सत्ताईस सौ पाँच, सत्ताईस सौ पाँच कितना हो जाएगा? बत्तीस, यानी बत्तीस हजार चार सौ छत्तीस रुपया जो है टोटल धनराशि है। और यही धनराशि को दो तीन चार के RATIO में सुनीता, अमित और विभा को बीच में बांटा गया था। तो टोटल धनराशि कितना निकल गया? बत्तीस हजार चार सौ छत्तीस। तो ऑप्शन कौन जाएगा यहाँ से? ऑप्शन नंबर बी। देखिए इसी में बहुत तरह का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो यहाँ से कि विभा से विभा तुलना कर लीजिए, अनुपात में विभा को चार, तो अनुपात में कितना, रुपया में इतना, अनुपात एक बराबर इतना, इतना आपको लाना रहता है। अगर अनुपात एक का मान आ गया तो सब कुछ निकाल सकते हैं। अगर पूछता कि सुनीता को कितना मिला होगा तो सुनीता को अनुपात में दो, तो यहाँ छत्तीस हज़ार चार सौ, छत्तीस सौ चार में दो से गुना कर लेंगे तो सुनीता का निकल जाएगा। अगर अमित का निकालना हो तो अमित को कितना मिल रहा है अनुपात में तीन, तो छत्तीस सौ चार में तीन से गुना तो अमित का निकल जाएगा। अगर किसी का अंतर पूछेगा तो जिसका अंतर पूछेगा उसी का इसमें गुना कर लेना है, कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। तो इस तरह से बनाते हैं। चलिए हम लोग सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सोलह नंबर में दिया है दो संख्याओं का योग उनके अंतर से तिगुना है, उनका अनुपात क्या है। यानी दो गो संख्या है और दो संख्याओं का योग और अंतर। तो चलिए मान लेते पहली संख्या ए और दूसरी संख्या बी, और दोनों का योग करेंगे तो ए प्लस बी, और पहली संख्या ए तो दूसरी संख्या बी, तो दोनों का अंतर करेंगे।
तो बोला है योग जो है अंतर से तिगुना है, योग जो है अंतर से तिगुना। मान लीजिए कि अंतर अगर एक होगा तो योग कितना हो जाएगा तीन, काहे कि एक का तिगुना करेंगे तो कितना आएगा तीन, यानी मिला हमको ए प्लस बी बराबर तीन और ए माइनस बी बराबर एक, यानी दो संख्याओं का योग मिला तीन तो दो संख्याओं का अंतर कितना मिला एक। तो पूछ रहा है दोनों संख्या का अनुपात कितना होगा, यानी ए अनुपात बी। तो देखिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि अगर दो संख्याओं का योग और दो संख्याओं का अंतर पूछे, अंतर दिया रहे तो अगर पहली संख्या निकालना है तो दोनों को जोड़ करके दो से भागा कीजिए, यानी तीन और एक चार, चार भागा दो कितना हो जाएगा दो। और दूसरी संख्या निकालना है तो दोनों को घटाकर तीन में से एक घटेगा तो तीन और एक घटाइएगा तो दो और भागा दो तो कितना हो जाएगा एक। यानी दोनों को जोड़ करके दो से भागा तो पहली संख्या और दोनों को घटा करके दो से भागा तो दूसरी संख्या। ठीक है, ये कब लागू होता है? जब दो संख्याओं का योग और दो संख्याओं का अंतर दिया रहे तब। तो पहली संख्या दूसरी संख्या निकालने का रूल। ठीक है, और नहीं तो इक्वेशन भी सॉल्व करके निकाल सकते हैं, तो उतना नहीं करना, इक्वेशन सॉल्व करने में टाइम लगेगा, इसीलिए पहली संख्या और दूसरी संख्या निकालने के लिए क्या करना है, तो पहली संख्या निकालने के लिए दोनों को जोड़कर दो से भागा और दूसरी संख्या निकालना रहे तो दोनों को घटाकर दो से भागा, निकल जाएगा आपका आंसर। यानी आंसर कितना हो जाएगा, दो अनुपात एक का RATIO हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो अनुपात एक का RATIO. ठीक है, चलिए आते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन, सत्रह नंबर क्वेश्चन। देखिए सत्रह नंबर में 2019 का क्वेश्चन है, 2019 का बहुत आसान क्वेश्चन है। बोल रहा है एक पूर्णांक एक बटा दो और एक पूर्णांक एक बटा तीन के वर्गों के व्युत्क्रम किस अनुपात में होंगे। पहले कह रहा है इसको, तो इसको देखिए तोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, दो एक तीन, तीन बटा दो, और इसका मान कितना हो जाएगा एक पूर्णांक एक बटा तीन मतलब कितना हो जाएगा चार बटा तीन। अब इसका वर्ग बोला है, क्या बोला है इसका वर्ग, तो पहले वर्ग कर लीजिए, तो वर्ग कीजिएगा तो कितना हो जाएगा नौ बटा चार, और ये कितना हो जाएगा सोलह बटा नौ। अब इसके व्युत्क्रम का अनुपात पूछा है, इसका व्युत्क्रम का अनुपात, इसका अनुपात नहीं, इसके व्युत्क्रम, व्युत्क्रम मतलब उल्टा, रिवर्स, तो इसको उल्टा कीजिए तो क्या हो जाएगा यहाँ से उल्टा, तो व्युत्क्रम हो जाएगा इसका व्युत्क्रम, इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा तो चार बटा नौ हो जाएगा, और इसका व्युत्क्रम क्या होगा नौ बटा सोलह हो जाएगा।
ठीक है, अब तिरछा तिरछी गुना कर लीजिए तो सोलह गुने चार कितना हो जाएगा, चौंसठ, और नौ गुने नौ कितना हो जाएगा, इक्यासी। यानी इसके व्युत्क्रम का अनुपात कितना आया है, इसके व्युत वर्ग के व्युत्क्रम, इसके वर्ग के व्युत्क्रम का अनुपात। ठीक है, तो पहले इसका वर्ग, दोनों का वर्ग कीजिए और वर्ग करने पर जो आएगा उसको रिवर्स कर देना है, निकल जाएगा आंसर कितना हो जाएगा, चौंसठ अनुपात इक्यासी। ऑप्शन कौन जाएगा, A number, option A number. चलिए हम लोग अठारह नंबर क्वेश्चन चलते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है S S C C G L P T दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन बहुत बताए हैं। नौ और पैंतालीस, नौ और पैंतालीस के लिए तीसरा अनुपातिक क्या है? तीसरा अनुपातिक यानी तृतीय अनुपातिक, क्या पूछ रहा है, तृतीय अनुपाती। तो तृतीय अनुपाती बराबर क्या बताए थे, बी स्क्वायर बटा ए। तृतीय अनुपाती बराबर क्या बताए हैं, बी स्क्वायर बटा ए बताए हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा ए का मान, ये हो जाएगा बी का मान, यानी बी स्क्वायर बटा ए लगाए तो क्या निकलेगा, पैंतालीस गुने पैंतालीस और भागा ए, ए का मान नौ, काटिएगा नौ पचे पैंतालीस। अब गुना कीजिए तो पचे पच्चीस, हाथ में बचा दो, चार पचे बीस और दो, बीस और दो बाईस, यानी दो सौ पच्चीस, यानी तृतीय अनुपाती कितना आ गया, दो सौ पच्चीस। ऑप्शन कौन जाएगा, बी नंबर। मध्य अनुपाती पूछता तो रूट अंडर ए बी, और तृतीय अनुपाती पूछा है तो बी स्क्वायर बटा ए लगाना है। ठीक है, आंसर मिल जाएगा। आइए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस नंबर में क्वेश्चन है चौबीस, एक सौ बीस और बाईस के चौथे अनुपातिक क्या होगा। चौथे अनुपातिक क्या होगा मतलब चतुर्थ अनुपाती पूछ रहा है। ये भी सी जी एल पी टी दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन बताएं चतुर्थानुपात निकालने के लिए, तो चतुर्थानुपाती निकालना है मतलब क्या मान लेना है, एक्स। चतुर्थानुपात को क्या मानना है, एक्स। अब अंदर अंदर एक साथ गुना और बाहर बाहर एक साथ गुना। ठीक है, तो कीजिए चौबीस गुना एक्स, चौबीस गुना एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ बीस गुना बाईस, एक सौ बीस गुना बाईस। यही चतुर्थानुपाती का रूल होता है। अब काटिए तो चौबीस पचे एक सौ बीस होता है, कट गया तो एक्स बराबर आ गया, कितना आ गया तो बाईस पचे एक सौ दस, बाईस पचे एक सौ दस, यानी निकल गया यहाँ से चतुर्थानुपाती कितना, बी नंबर एक सौ दस। चतुर्थानुपाती निकालना हो तो चौबीस गुना एक्स बराबर एक सौ बीस गुना बाईस किए तो एक्स का मान निकल गया। एक्स क्या माने थे तो चतुर्थानुपाती माने थे। तो चतुर्थानुपाती समानुपात का केस जो पढ़ा है उसी में अंदर अंदर एक साथ गुना, बाहर बाहर एक साथ गुना करना है, निकल जाएगा चतुर्थानुपाती। आइए बीस नंबर क्वेश्चन देखिए। बीस नंबर में क्वेश्चन है कि ए अनुपात बी बराबर है चार अनुपात पाँच, यानी ये ए का वैल्यू दिया हुआ है और ये बी का वैल्यू दिया हुआ है, यानी ए का RATIO चार तो बी का RATIO पाँच। तो कह रहा है two A plus three B, क्या पूछ रहा है, two A plus three B, अनुपात अनुपात three A three A plus two B. तो इसमें कुछ नहीं करना है, ए और बी का मान रख दीजिए, यानी ए का RATIO और बी का RATIO, ए का RATIO चार, तो चार गुना दो कितना हो गया आठ प्लस, और बी का RATIO कितना है पाँच, तो पाँच गुना तीन कितना हो जाएगा पंद्रह, पाँच गुना तीन कितना हो गया पंद्रह। अनुपात यहाँ से हो जाएगा ए का RATIO चार, तो चार तिहाई बारह प्लस, और बी का RATIO पाँच, तो पाँच दूना दस, यानी ये हो जाएगा पंद्रह और आठ कितना हो गया तेईस, और बारह दस बाईस, यानी इसका RATIO कितना मिला तेईस अनुपात बाईस का RATIO कितना हो गया तेईस अनुपात बाईस। ऑप्शन कौन जाएगा D number, option D number. तो बहुत आसान क्वेश्चन है, RATIO कोई वास्ट नहीं चैप्टर है, बहुत आसान पढ़ने में लगता है। आज बीस क्वेश्चन हो गया बीस तक, आगे और लाएंगे, इससे बड़ा बड़ा क्वेश्चन मिलेगा और उसको और इजी से बना सकते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस इसी तरह से करते रहिए।